स्पीकर सर आपने मुझे सदन में बोलने का मौका दिया इसका मैं बहुत-बहुत आभारी हूँ धन्यवाद कल प्रधानमंत्री जी ने अपने भाशन में विपक्ष के बारे में बोला था कि विपक्ष अंदोलन की बात कर रहा है मगर जो क्रिशि कानून है उनके कॉंटेंट के बारे में और उनके इंटेंट के बारे में विपक्ष नहीं बोल रहा है तो मैंने सोचा आज प्रधानमंत्री जी को खुश करें और जो तीन किसान के बिल हैं उनके कॉंटेंट का और इंटेंट का कि बात करें हाँ बजट पर बोलेंगे बजट पर बोलेंगे आप शान्त हो जाएए फिर किसान का मुद्दा भी बजट का मुद्दा है आप उनका आदर कीजिए तो बात है कि इन तीनों कानूनों का कॉंटेंट और इंटेंट क्या है तो पहले कानून का कॉंटेंट क्या है पहले कानून का कॉंटेंट है कि कोई भी व्यक्ति देश में कहीं भी कितना भी आनाज सब्जी फल खरीद सकता है जितना भी खरीदना चाहता है खरीद सकता है तो अगर अगर खरीदी देश में अनलिमिटेड खरीदी होगी तो मंडी में कौन जाएगा मंडी में कौन जाके खरीदेगा तो पहले कानून का कॉंटेंट मंडी को खतम करने का है इसका लक्ष मंडी को खतम करने का है दूसरे कानून का कॉंटेंट क्या है कि बड़े से बड़े उद्योग पती जितना भी अनाज जितना भी फल जितनी भी सब्जी स्टॉर करना चाहते हैं वो स्टॉर कर सकते हैं कोई लिमिट नहीं जितना वो होट करना चाहते कर सकते हैं दूसरे कानून का कॉंटेंट एसेंशल कमोडिटीज आक्ट को खतम करने का दूसरे कानून का कॉंटेंट जमा खोरी को अनलिमिटेट तरीके से हिंदुस्तान में चालू करने का अब तीसरा भी कानून है तीसरा कानून का कॉंटेंट तीसरा कानून का कॉंटेंट जब एक किसान हिंदुस्तान के सबसे बड़े उद्योग पती के सामने जाकर अपने अनाज के लिए अपने सब्जी के लिए अपने फल के लिए सही दाम मंगे तो उसे अदालत में नहीं जाने दिया जाएगा तीसरे कानून का कॉंटेन आपको याद होगा सालों पहले फ्रामिली प्लैनिंग का एक नारा था आपको याद होगा हम दो हमारे दो अब मैं इंटेन्ट की बात करता हूँ कानून के इंटेन्ट की बात आज क्या हो रहा है जैसे कोरोना दूसरे रूप में आता है वैसे ही ये नारा दूसरे रूप में आया है आज इस देश को चार लोग चलाते है हम दो और हमारे दो जैसे उस टाइम उस टाइम नाम सब जानते हैं नाम सब जानते हैं आप बोलो हम दो हमारे दो यह तो पहले कानून का इंटेंट बताता हूं पहले कानून का इंटेंट के हमारे दो मित्रों में से एक जो सबसे बड़ा मित्र है उसको पूरे हिंदुस्तान के अनाज ठल और सब्ची को वेचने का दिका यह है पहले पहले कानून का इंटेंट नुक्सान किसका होगा नुक्सान खेलेवानों का होगा नुक्सान छोते भी अपारियों का होगा नुक्सान जो लोग मंडी में काम करते हैं लाकों लोग उनका होगा अब चलिए दूसरे कानून की इंटेंट की बात करते हैं दूसरे मित्र की मदग करने का है दूसरे मित्र को पूरे देश में अनाज वल और सब्की मनौपी की मनौपली के जानी है अग दूसरे मित्र चालेश प्रतिशा दिंदोस्तान का अनाज अपने साहलों में रखता है यह सदन है और सब्सक्राइब में रखेगा यह कोई यह सबाब है यह प्रधान संत्री कहते हैं सर में आए मैं अधिक्षी आपको करना तता हुए प्रधान मंत्री कहते हैं ति मैंने ऑप्षन दिया है हाँ आपने ऑप्षन दिया है तीन ऑप्षन दिये है पहला ऑप्षन भूप दूसरा ऑप्षन बेरजगारी तीसरा ऑप्षन आदवत्या यह तीन ऑप्षन आपने दिये है अब देखिए मामला क्या है मामला यह है कि हिंदुस्तान का सबसे बड़ा बिजनस सबसे बड़ा व चालिस प्रतिशद अबादी इस पे जीती है चालिस लाग करोर रुपे का धंडा है दूसरे कानून का इंटेंट है कि एक व्यक्ति को आप पूरे देश की अनाज की स्टॉरिंग की मनौपली दे दो और जब किसान अपने अनाज के लिए सही दाम मांगने जाएगा तो जिसके पास स्टॉरिंग की मनौपली होगी वो मार्केट में अनाज डालेगा और किसान से कम से कम पैसे में खरीद करेगा कि इस देश की जो रीड की हटी है किसान मजदूर चोटे दुकानदार भी आपारी उस रीड की हटी को टुक्रे करके तो मिक्रों को दे दू सर आपने माइक बंद कर दिया तर आपने सर इस से होगा क्या जब ये कानून लागू होंगे तो जो इस देश के किसान है इस देश के मजदूर है छोटे वियापारी है इनका धंदा बंद हो जाएगा इन में से किसानों की खेट चली जाएगी किसान को सही दाम नहीं मिलेगा छोटे दुकानदारों की दुकान बंद हो जाएगी और सिर्फ सिर्फ दो लोग हम और हमारे हम दो और हमारे दो इस देश को चलाएगे हिंदुस्तान का फूड सिक्योरिटी का सिस्टम है वो नश्ट हो जाएगा और पहली बार सालों बाद एक बार फिर पहली बार हिंदुस्तान के लोगों को भूख से मरना पड़ेगा रूरल एकॉनमी नश्ट हो जाएगी और ये देश रोजगार नहीं पैदा कर पाएगा ये नई चीज नहीं है ये आप मत सोचिए कि ये नया अटेम्ट है पहला अटेम्ट है ये पहला नहीं है ये काम प्रधान मंत्री ने हम दो हमारे दो के लिए पहले नोट बंदी में शुरू किया था पहली चोट नोट बंदी थी आइडिया किया था गरीबों से किसानों से मज़दूरों से उनका पैसा लो बैंक में डालो और हम दो हमारे दो के जेम में डालो स्माल मीडियम सेक्टर को खतम कर दिया किसानों को बर्बाद कर दिया वहां नहीं रुके फिर गए जी एसकी गबबट सिंग टैक्स पांच अलग-अलग टैक्स और फिर से उन्हीं बिचारों पर आक्रमन उन्हीं किसानों पर उन्हीं मजदूरों पर उन्हीं व्यपारियों पर आक्रमन फिर करोना आता है करोना के समय मजदूर चिला चिला के कहते हैं हमें बस का टिकेट दे दीजिए हमें ट्रेन का टिकेट दे दीजिये नहीं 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 तुम्हें नहीं मिलेगा तुम पैजल घर जाओगे मगर टैक्स माफ जरूर होगा जरूर होगा पांच द्योग पतियों को टैक्स होगा तो पहले नोटबंदी फिर GST फिर करोना के समय उन्हीं यह चार पांच दस लोगों को पूरा पूरा कर्जम आप 10 लाग करोन रुपए जो भी ठाक कर्जम आप मगर हुआ क्या हिंदुस्तान हिंदुस्तान का रोजगार का जो सिस्कम है जो स्मॉल और मीडियम इंडिस्ट्री है वो खतम हो गई आज यह देश रोजगार नहीं तोर दी है किसान की मजदूर की चोटे दुकानदार की स्मॉल मीडियम बिजनस की रीड के हड़ी तोर दी मगर यह मत समझे कि यह किसानों का अंदोलन है यह किसानों का अंदोलन नहीं है आपको बात अभी समझ नहीं आई है यह देश का अंदोलन है और यह किसान सिर्फ र वास्ता दिखा रहा है किसान अंदेरे में तौर्च दिखा रहा है और एक आवाज से ये पूरा देश उठने वाला है पूरा देश एक आवाज से हम दो हमारे दो के खिलाफ उठने जा रहा है और ये याद रखिये मैं कह रहा हूँ लिख के ले लीजिए आप सोचते हो कि हिंदुस्तान के किसान को मजदूर को छोटे दुकांदार को अपने पैसे से अपने धन से परे कर सकते हो ये आप सोचते हो आप ये सोचते हो आप लिख के ले लो मुझसे किसान एक इंच पीछे नहीं हटने वाला है किसान आपको हटा देगा मजदूर आपको हटा देगा छोटा दुकांदार आपको हटा देगा मगर वो पीछे एक इंच नहीं हटने वाला आपको कानून वापिस लेना ही पड़ेगा अब बात करते हैं बजट की जब बजट पर बात चीट करने का की बात उठी थी प्रेजिडेंट्स अड्रेस पे बात करने की बात उठी थी तो हमने कहा था विपक्ष ने कहा था हमें किसानों के आदर करने के लिए किसानों के सब्जेक्ट पर अकेला बोलने दीजिए एक साथ हम सम मिलके किसानों के मुद्धे पर बोलेंगे स्पीकर सर ने सरकार से पूछा और सरकार ने कहा नहीं किसानों के मुद्धे पर चर्चा नहीं होगी बजट पर होगी और प्रेसिडेंट्स अड्रेस पर होगी अलग चर्चा किसान के मुद्धे पर नहीं हो सकती तो प्रोटेस में मैं कह रहा हूँ मैं बजेट पे आज यहां टिपनी नहीं करने वाला हूँ मैं आज सिरक किसान के मुद्वे पे बोलूँगा और उसके बाद मैं अपना मूठ चुप कर दूँगा अंत में मैं कहना चाहता हूँ कि जो 200 किसान शहीद हुए उनको इन लोगों ने श्रदांजली नहीं दी मैं सब सांसदों से कहना चाहता हूँ मैं अपने बाशन के बाद दो मिनट शहीदों के लिए मौन रहूँगा आप मेरे साथ खरे हो जाएए धन्यवाद